तो जी हां दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का Bihar Adda247 पे। मैं डीके धीरज आप सभी लोगों के साथ मुखातिब हो चुका हूं। और जैसा कि आप सभी लोगों ने थंबनेल पे देखा भी है कि bpsc की तैयारी शुरुआत से कैसे करें हम सभी लोग मिलकर, इसके बारे में अगर हम सभी लोग जानना चाहें तो bpsc की तैयारी शुरुआत कैसे की जाती है भाई। तो बहुत सारे बच्चों का एक होता है कि bpsc की तैयारी शुरुआत कैसे करें, डरते हैं क्या करें कैसे करें, कुछ बहुत बड़ी चीज होती होगी। मैं आपको अक्षरशः यहां से ध्यान से पूरा वीडियो देखिएगा, वीडियो की शुरुआत करने जा रहा हूं। कोई जीरो से कोई ग्रेजुएशन पास किया है या सेकेंड ईयर में है और वो अभी से चाहता है कि हम शुरुआत करें bpsc की तैयारी की, तो वो किस तरीके से जीरो से शुरू कर सकता है। जो बच्चे ऐसे भी हैं जो ऊपर ऊपर अभी तक तैयारी कर रहे हैं, बस bpsc की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा कहीं ना कहीं अड़चन आ रही है, दिक्कतें हैं, वो भी इस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करते हैं और स्टार्ट करते हैं कि शुरुआत कैसे करें। कोई नया बच्चा है, अगर आप थोड़ा बहुत पढ़े भी हैं, तैयारी भी कर रहे हैं, अगर ठीक से नहीं किए हैं तो भी इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को कि bpsc की शुरुआत कैसे करें तैयारी की। तो देखो शुरुआत कैसे करेंगे, सबसे पहला काम आपको देखो कोई शॉर्टकट नहीं है सफलता का। बच्चा आज के डेट में चाहता क्या है कि हम स्टार्ट करें और इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए, एकदम फटाफट। ये नहीं होता है मेरे दोस्त। इंस्टेंट रिजल्ट लकी लोग एक दो होते हैं जिनके पास आ गया, उसका भी बेस मजबूत रहता है तब जाके आता है। तो उसको फॉलो मत करिए कि भाई इंस्टेंट आ गया। आप धीरे धीरे चलिए, पूरे प्रोसेस को फॉलो करिए। आज भी सफलता का वही आ, आ, रास्ता है जो रास्ता दस साल पहले था, जिसको लोग भूलते जा रहे हैं। बुक्स। शुरुआत कैसे करना है, एक जीरो स्टूडेंट है, सबसे पहला काम bpsc की शुरुआत करने में क्या करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ले लीजिए आप। जी हां, चाहे सड़सठवीं bpsc हुई है अभी, छियासठवीं हुई है, चौसठवीं, तिरसठवीं, जो भी bpsc के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है, सबसे पहला काम उसको देखिए। और वहां से आपको क्या निकालना चाहिए कि क्वेश्चंस का पैटर्न क्या है, आ क्या रहा है क्वेश्चंस। तो जब वहां से आप पहला काम क्या करेंगे, शुरुआत कैसे करें मैं, सबसे पहला काम, सबसे फर्स्ट काम आपको करना है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, मतलब कि सड़सठवीं bpsc में क्वेश्चंस क्या क्या आया, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप सात से आठ साल का उठा लो पूरा, है ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। और इससे आपको क्या करना है, फर्स्ट काम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, बुक खरीद लिया प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का, और आप इसमें अब देखेंगे तो जब आप देखने जाओगे तो जानते हो क्या क्या मिलेगा आपको। दो पार्ट में अगर हम बांटें इसको, एक देखोगे हिस्ट्री, ठीक है, फिर एक आएगा करंट अफेयर, हिस्ट्री मतलब इतिहास, फिर करंट अफेयर, ठीक है, फिर आपका बिहार जी के।
बिहार जीके, और फिर आपका आएगा बिहार जीके के बाद अगर आप यहां पे लेना चाहते हैं history, current affair, Bihar GK और साइंस, ठीक है। यहां से ही लगभग आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन का होगा, डेढ़ सौ क्वेश्चन में सौ के आसपास क्वेश्चन यहीं से आपको मिल जाएंगे, हंड्रेड क्वेश्चंस आपको यहीं से मिल जाएंगे। मतलब मेन पार्ट आपका ये हो गया। जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को रीड करोगे तो देखने को मिलेगा कि history, current affair, Bihar GK और साइंस, मतलब लगभग लगभग 100 105 क्वेश्चन के आसपास आपको यहीं से मिल जाएगा पूरा का पूरा। अब बाद में बात करेंगे कि कैसे पढ़े, क्या बुक पढ़े, कैसे करना है आपको, तो ये चीजें हो गई ये। अब 50 क्वेश्चन और कहां से रहेगा भाई, तो 50 क्वेश्चन आप देखोगे ज्योग्राफी, ज्योग्राफी से क्वेश्चन रहेगा। उसके बाद मैथ्स और रीजनिंग मिला के 10 क्वेश्चन रहता है, मैथ्स और रीजनिंग। उसके बाद स्टैटिक्स से रहता है, अब मिसलेनियस लास्ट में लिख लेंगे स्टैटिक्स के लिए। उसके मैथ्स एंड रीजनिंग के बाद अगर आप चलोगे आगे, यहां पॉलिटी से क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। उसके बाद इकोनॉमिक से क्वेश्चन रहेगा आपका, स्टैटिक जीके से रहेगा, तो इकोनॉमी से कम क्वेश्चन रहते हैं, आप लिख सकते हो इकोनॉमी, और एक मिसलेनियस लिख लेते हैं कुछ सवाल, बजट वगैरह से भी रह जाता है तो आप मिसलेनियस रख सकते हो। तो यहां से 50 क्वेश्चन के आसपास यहां से रहेगा, तो टोटल हो गए आपके 150 क्वेश्चन। तो ये आपको खुद से करना है, ये तो मैं बता रहा हूं, सड़सठवीं को मैंने देखा इसलिए, ठीक है भाई। तो ये हो गया प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आप ये जज कर लेंगे कि इसका वेटेज ज्यादा है, वेटेज इसका क्या हो गया, ज्यादा हो गया। हिस्ट्री, करंट अफेयर यहां से 25-30 क्वेश्चन, 25-30 क्वेश्चन ऐसे भर भर के देंगे, तो ये वेटेज आपका ज्यादा हो गया। और यहां 50 क्वेश्चन यहां से रहने वाले हैं। तो पहला काम ये कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठाइए और एक कॉपी खरीदिए नया वाला, ऊपर आराम से जिस भगवान को जिसको मानते हैं आप ऊपर ओम लिखिए और स्टार्ट कर दीजिए तैयारी। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सबसे पहले जाके खरीद लीजिए मार्केट से बुक्स, और ये सारी चीज आपने कर ली, देख करके आइडिया लग गया कि क्या कैसे है। अब सबसे पहला चीज आता है कि स्टार्ट कैसे करें। तो स्टार्ट करने अगर आप चल रहे हो कि तैयारी कैसे स्टार्ट करें, तो अब आता है कि बुक्स, सर ये सारी चीजें तो हो गई, अब हिस्ट्री कहां से पढ़े भाई, हिस्ट्री कहां से पढ़े हम। उसके बाद सर करंट अफेयर, देखो करंट अफेयर के लिए तो आपको पता ही है कि करंट अफेयर के लिए आपको लगातार आपको मैगजीन्स वगैरह आती हैं, उससे आप करंट अफेयर की तैयारी कर सकते हो। हिस्ट्री के लिए आप जानते हो स्पेक्ट्रम वगैरह पढ़ सकते हो, है ना। हिस्ट्री हो गया, करंट अफेयर हो गया। बिहार जीके की बात करेगा तो एक इम्तियाज करके सर हैं, उनका है, आप उससे तैयारी कर सकते हो बिहार जीके के लिए। तो ये सारी चीजें आपके साथ होंगी। लेकिन एक कंपटीशन का लेवल भी आपको अगर जानना है तो आप एक कहीं भी, अगर आप नए स्टूडेंट हैं तो एक कहीं से भी आप क्लास ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो एक क्लास अगर आप ज्वाइन करेंगे कहीं से भी तो आपको फायदा क्या हो जाएगा वो एक बार हम देख लेते हैं भाई, ठीक है ना।
वो आपको एक फायदा क्या हो जाएगा, कहीं भी एक क्लास ज्वाइन कर लो, जहां भी आपको मन करे वहां, उससे क्या होगा कि आपको पता चलेगा कि कौन क्या पढ़ रहा है। बहुत सारे बच्चे आपको देखने को मिल जाएंगे कि लुसेंट पढ़ लिया, bpsc निकल गया, और निकाल भी देते हैं वो प्री का एग्जाम। लेकिन क्या आपको प्री का एग्जाम निकालना है या bpsc में एसडीएम वगैरह जाके बनना है फाइनल रिजल्ट लेकर, ये डिसाइड कर लीजिएगा। अगर आपको केवल प्री का एग्जाम निकालना है तो लुसेंट रट जाइए, 100 क्वेश्चन वहीं से टकरा जाएगा। लेकिन आपको मैं बड़े भाई होने के नाते गलत राय नहीं दूंगा, आपको प्री नहीं निकालना है ना, अव-, अवधारणा भी तो समझना है, मेंस लिखना भी तो है, आपको फाइनल सिलेक्शन भी तो लेना है। इसीलिए आपको जो जो कह रहा हूं वो करिएगा जरूर, है ना। क्योंकि बहुत सारे बच्चे लुसेंट, आप देखेंगे एसएससी के जो बच्चे तैयारी करते हैं वो भी bpsc प्री निकाल देते हैं। वो क्या करते हैं, लुसेंट पढ़ लिए, ज्यादा अवधारणा, लेकिन मेंस में फिर वो मेहनत करते हैं तब जाके उनका मेंस निकलता है, फिर उस समय पढ़ना पड़ेगा। तो इससे अच्छा है कि हम शुरुआत से अगर तैयारी कर रहे हैं तो अभी से ही हम क्यों ना तैयारी इस तरीके से पढ़ें कि उसी में प्री भी निकल जाए और मेंस की तैयारी भी हमारी शुरू से चल रही है। यह हमेशा ध्यान रखना है आप सभी लोगों को। तो आपके पास नॉलेज कॉन्सेप्ट के साथ साथ आता रहे, कंपटीशन का लेवल कैसे पता चलेगा, तो उसके लिए आप कहीं भी क्लासेस वगैरह एक ज्वाइन करना है आप सभी लोगों को, जो भी बंधु देख रहे हैं यहाँ पे। लुसेंट से प्री हो जाएगा, बहुत सारे, मैं जान रहा हूं ये आता, ये सवाल आता है मेरे पास कि सर bpsc लुसेंट से नहीं हो जाएगा, प्री हो जाएगा, गारंटी हो जाएगा। मैं आपको बीसों पच्चीसों बच्चों का एग्जांपल दे सकता हूं जो मेरे डायरेक्ट टच में है, जिनका bpsc लुसेंट पढ़ के निकल गया प्री, मेंस के लिए फिर उनको अलग से पढ़ना पड़ता है। तो शुरुआत कर रहे हैं तो एक अच्छे से शुरुआत करें। और अगर पूरा गाइडेंस वगैरह आप चाहते हैं कि किस तरीके से सर तैयारी करना है, कौन सी बुक्स पढ़ें, एक अवधारणा कैसे हो, टीचर से भी पढ़े, तो कहीं से भी क्लास कर सकते हैं। लेकिन हम सभी लोगों ने भी, हमारे बिहार अड्डा 24/7 की टीम ने भी मिलकर एक बैच बनाई है। देखो यहाँ पे कोई आपको मैं प्रेशर नहीं कर रहा, आप कहीं से भी क्लास करिए, लेकिन अगर आप हमारे साथ, जो हमारा विजन है कि केवल प्री नहीं फाइनल सिलेक्शन लेके दिखाना है हम सभी लोगों को, प्री के लिए तो भाई केवल लुसेंट आप सेल्फ कर लो, प्री निकल जाएगा। लेकिन प्री प्लस मेंस आपको निकालना है, एसडीएम बनना है, पोस्ट चाहिए आपको, मजा चाहिए आपको, तो आपको करना क्या पड़ेगा भाई, देखो ध्यान से यहां पे क्या करना है आपको मैं बता देता हूं। आप सिंपली ज्यादा कुछ ना करें, वहां पे आपको हर एक चीज का गाइडेंस मिल जाएगा, इसलिए मैं बता रहा हूं। गूगल पे जाइएगा, अड्डा 24/7 सर्च करिएगा, है ना। अब गूगल पे जाके जैसे ही आप अड्डा 24/7 सर्च करोगे तो एक आएगा लिखा हुआ Adda 24/7 India's number 1 government job preparation platform, इस पे क्लिक करिएगा, ठीक है। जब जैसे ही क्लिक करोगे तो यहां पे चकड़ी घूमेगी, शांत रहने दीजिए। जब ये शांत हो जाए तो आप यहां दिखेगा अड्डा 24/7 के बगल में ऑल कोर्सेज लिखा दिखेगा, इस पे क्लिक करिएगा तो government job exam, state exam, चूंकि bpsc स्टेट एग्जाम है, Bihar Public Service Commission है, तो स्टेट एग्जाम पे क्लिक करिएगा तो यहां आपको दिखेगा स्टेट उत्तर उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड। आप बिहार पे क्लिक करिएगा तो आपको यहां पे बिहार पीएससी लिखा दिखेगा।
बिहार पीएससी लिखा दिखेगा, इस पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। जैसे ही बिहार पीएससी पे क्लिक करोगे तो आपको एक लोकनायक बैच दिखेगा, जबरदस्त कंटेंट क्वालिटी के साथ ये बैच मिलेगा। आप ऑफलाइन कहीं भी लेने जाओगे पांच हजार, आठ हजार, दस हजार, बीस हजार मिलेगा, है ना। और ऑनलाइन में अड्डा 24/7 का है कि क्वालिटी कंटेंट के साथ अफोर्डेबल फीस हम दें उनको। अब कोई 500 में भी बैच दे रहा है, कोई 999 में भी दे रहा है। अब हम लोग क्वालिटी कंटेंट को मेंटेन रखते हुए जितने कम फीस में हो पाएगा उतने कम फीस में आपको देने की कोशिश करते हैं। तो ये लोकनायक बैच आपको दिख रहा होगा 9,999 रुपए का है, लेकिन एक कूपन कोड आप लगा लेना तो ये 2000 रुपए के आसपास आ जाएगा, जिसमें आपको पूरा कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा, है ना। अब उसमें पूरी गाइडेंस भी होगी, कौन सा बुक पढ़े, कैसे पढ़े, किस तरीके से तैयारी करे, कंपटीशन का लेवल आपको पता चलेगा। तो आप लोकनायक बैच जरूर ले लें। कैसे परचेज करोगे, ये 9,999 से कम कैसे होगा, सबसे पहला सवाल तो ये है। तो देखो बाय नाउ पे क्लिक करोगे, जैसे ही बाय नाउ पे क्लिक करोगे, याद रखना लोकनायक बैच है, बाय नाउ पे जैसे ही क्लिक करोगे तो बहुत सारे अवेलेबल ऑफर्स दिखेंगे। इस पे क्लिक कहीं मत करना, अप्लाई पे कम डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। ये उनके लिए जो वीडियो को नहीं देख रहे हैं, डायरेक्ट स्टोर पे पहुंच गए तो वो कुछ डिस्काउंट उनको मिल जाए। इंटर कूपन कोड नीचे रहेगा, याद रखना। यहीं पे आपको वाई तीन सौ पंद्रह लगाना है, वाई तीन एक पांच, वाई थ्री वन फाइव। जैसे ही वाई तीन सौ पंद्रह लगाकर आप अप्लाई करोगे, ये फीस 2299 हो जाएगी। कंटिन्यू करिएगा, नाम, फोन नंबर, ईमेल आईडी मांगेगा, फिर कंटिन्यू करिएगा, पेमेंट डिटेल आएगा और आप हमारे इस बैच के साथ जुड़ जाएंगे, जिसमें आपको सारी की सारी क्लासेस, गाइडेंस, कहां से पढ़े, कैसे पढ़े और फाइनल सिलेक्शन तक कैसे जा सकते हैं, उन सारी चीजों के बारे में हमारे एक्सपर्ट बताएंगे। तो जाइए लोकनायक बैच याद रखिए, डिस्काउंट के लिए कूपन कोड याद रखिए वाई तीन एक पांच, वाई तीन सौ पंद्रह, और जुड़िए लोकनायक बैच के साथ और करिए अपने सपनों को साकार। थैंक यू सो मच, जय हिंद।